हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टॉपर GYAN ACADEMY में। तो यहाँ पर इंडियन कोस्ट गार्ड की भर्ती आई हुई है, आप सभी के फॉर्म ऑनलाइन होने स्टार्ट हो चुके हैं। और मैंने लास्ट वीडियो में आप सभी को बताया था कि आपके जो फॉर्म है, आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, तो आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं कि फॉर्म किस किस को भरना है, ठीक है, सभी लोगों को भरना है नहीं भरना। साथ में Airforce वाले फॉर्म भरें या फिर ना भरें उसके बारे में डिस्कस करेंगे। साथ में एडमिट कार्ड कितनी परसेंटेज पर आएगा उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहले यहाँ पर आप लोग देखेंगे, यहाँ पर सबसे मोस्ट एंड इंपोर्टेंट वीडियो है। तो यहाँ पर हमारा चैनल मिलेगा जिसका नाम है टॉपर GYAN ACADEMY। आप लोग जाकर इसको सबसे पहले सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके आप लोग जैसे ही नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि जो एयर कोस्ट गार्ड का एग्जाम है वो मैंने कैसे क्वालिफाई किया था, सारी हिस्ट्री आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप लोग इसको आराम से वीडियो को देख लें, ग्यारह दिन पुरानी है। दूसरी चीज़ आपका यहाँ पर आता है कि भाई कोस्ट गार्ड का फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, मैंने यहाँ पर आपका अपलोड कर रखा है, आप लोग कोस्ट गार्ड का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ में एक और चीज़ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है, हमारा दूसरा चैनल ग्लोबल अफेयर्स, आप लोग इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड इससे भी जुड़ सकते हैं। तो यहाँ पर आपका कोस्ट गार्ड का जो फॉर्म है उसमें जो लोग फॉर्म अप्लाई करेंगे उसमें एक कंडीशन है, ठीक है। एक तो आपका डीबी होगा, डीबी के साथ साथ आपका जीडी होगा एंड आपका यांत्रिक होगा। तो यहाँ पर सबसे मेन चीज़ आती है कि यांत्रिक में सिर्फ वही फॉर्म अप्लाई कर सकता है जिसके पास डिप्लोमा है। क्या है, जिसके पास डिप्लोमा है वही अप्लाई करेगा। मगर हमारे पास ऑप्शन बचते हैं डीबी के लिए 10th पास, कोई सी भी स्ट्रीम से हो, कुछ भी क्या हो, अगर वो पास है फॉर्म अप्लाई कर सकता है, ठीक है। कोई भी परसेंट हो और उसके तैंतीस परसेंट यानी कि आपके थर्टी थ्री परसेंट है वो पास है, तो यहाँ पर डीबी का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं जीडी का। तो जीडी में सिर्फ वही लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं जिसके पास हो क्या, फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स, जो कि जो लोग Airforce एक्स ग्रुप में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं तो वो सभी लोग यहाँ पर जिस जो एक्स ग्रुप में फॉर्म अप्लाई करते हैं ना वही जीडी का फॉर्म अप्लाई करते हैं। और जो इसका सिलेबस है वो आप सभी का airforce X and Y group का, एक्स और वाई ग्रुप दोनों का सेम है। तो मैं सजेशन करूंगा कि आप लोग आराम से दोनों का फॉर्म भरें, ठीक है। तो यानी कि एक टाइम में आप लोग जीडी का फॉर्म भर सकते हैं या फिर आप लोग डीबी का। तो अगर आप लोग एलिजिबल हैं, अगर आप लोग जीडी के लिए आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, अगर आपके पास फिजिक्स और मैथमेटिक्स 12th क्लास में है तो आप लोग आराम से जीडी का फॉर्म भरें, वरना आप लोग आराम से डीबी का फॉर्म भरें। तैयारी कैसे करनी है मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। एडमिट कार्ड किस किस का आएगा, तो यहाँ पर एडमिट कार्ड जो है, जो आप सभी का एडमिट कार्ड है वो सभी का आएगा, ठीक है। एनीवन, सभी कैंडिडेट का एडमिट कार्ड आने वाला है, टेंशन ले, एक को एक कैंडिडेट का यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड आएगा, जो भी बारहवीं पास है, ठीक है। जितनी क्वालिफिकेशन मांगी है, आप लोग अगर फॉर्म भरते हैं, फॉर्म आपका अप्लाई हो रहा है, तो आपका एडमिट कार्ड आना ही आना है। नेक्स्ट आपके यहाँ पर आता है कि यहाँ पर आपका दसवीं बारहवीं पास चाहिए, ठीक है। नंबर कितनी भी हो, कोई मेंशन नहीं यहाँ पर। तो आप लोग Airforce वाले फॉर्म भरें या फिर नहीं भरें, सबसे मेन चीज़ आता है कि भाई Airforce के जो कैडेट्स हैं वो फॉर्म अप्लाई करें या फिर ना करें, ठीक है। मेन लॉजिक अगर बात करें जो आपका Airforce की vacancy आएगी वो लगभग अभी चार महीने के अंदर vacancy आपकी आने वाली है। मगर यहाँ पर लॉजिक आप सभी का यहाँ पर बनते हैं कि उससे पहले आप लोग फ्री होंगे, खाली हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप लोग फॉर्म अप्लाई करें, क्योंकि आपको Airforce का एग्जाम अगले फरवरी से पहले नहीं होगा। फरवरी में आपके Airforce का एग्जाम होगा, उससे पहले आप लोग आराम से नवंबर में एग्जाम दें कोस्ट गार्ड का, और आप लोग आराम से कोस्ट गार्ड का एग्जाम दें, क्योंकि आप सभी का अगर आप लोग एक्स ग्रुप की तैयारी करते हैं तो एक्स ग्रुप वाले एक्स और वाई का आराम से पढ़ के आप लोग आराम से जीडी का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, जीडी आप लोग निकाल सकते हैं। और वाई ग्रुप वाले जो भी वाई ग्रुप वाले कैडेट्स हैं वो भरें फॉर्म डीबी का, क्योंकि डीबी का और वाई ग्रुप का सिलेबस लगभग और लगभग सेम सा ही होता है, ठीक है। और सबसे मेन चीज़ आप लोगों का जो फिजिक्स है, 12th का जो फिजिक्स होता है, 12th की जो आपकी मैथमेटिक्स होता है वो आपका सेम है, ठीक है, कुछ भी अलग नहीं है, वही क्वेश्चन आएंगे, वही सब कुछ पूछा जाएगा। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप लोग आराम से फॉर्म भरें, एग्जाम कैसे क्वालिफाई करना है वो आप लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। साथ में आप लोगों के लिए एक और चीज़ है, तो अगर आप लोग इंडियन कोस्ट गार्ड की ही तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग आराम से यहाँ पर चक्षु प्रकाशन की नाविक डीबी एंड जीडी के लिए आप लोग बुक ले सकते हैं, सेक्शन फर्स्ट एंड सेक्शन सेकंड के लिए, ठीक है। आपको बहुत कम प्राइस है, one of the best book यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो आप लोग एक मिनट चक्षु प्रकाशन की बुक यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर आप सभी का इस टाइप से आपको देखने के लिए मिलने वाली है ये बुक। तो यहाँ पर आप सभी के जो क्वेश्चन होंगे या फिर आप लोग जो भी आपके डाउट है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपसे ये यहाँ पर ये रीजनिंग के क्वेश्चन पेपर है, साथ में ऐसी मैथमेटिक्स में मिलेगा, साथ में इस टाइप से सॉल्यूशन भी आपको मिलेगा। ये आपको ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों मार्केट में मिल जाएंगी, लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन। तो भाई जितने भी कैडेट्स हैं जो एनडीए का फॉर्म भरते हैं, जो एनडीए की तैयारी करते हैं, जो यहाँ पर Airforce की तैयारी कर रहे हैं, तो मैं सभी से कहना चाहूँगा कि इस फॉर्म को किसी को भी नहीं छोड़ना है। सभी कैडेट्स को, सभी को फॉर्म भरना ही भरना है, ये नहीं कि नहीं भरना, सभी को फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है, सभी को फॉर्म भरना है। ये मत कहना कि भाई मैं फॉर्म नहीं भरने वाला, सभी को फॉर्म भरना है, ठीक है। गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, मौका मिल जाए तो आपकी बहुत अच्छी बात है। ऐसा हो जाता है कि Airforce की तैयारी अच्छी है, एग्जाम देने गए, एग्जाम में डिप्रेस हो गए, ठीक है, कोई क्वेश्चन ने मूड खराब कर दिया, टाइम नहीं बचा, आपका पेपर खत्म, ठीक है। तो अपना कोस्ट गार्ड के रहेंगे ना Airforce की, अगर Airforce में आ गया कोस्ट गार्ड में जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता अपना Airforce का एग्जाम तो आपका बचता है। तो सभी को फॉर्म अप्लाई यहाँ पर करना है, ठीक है, ये नहीं सोचना कि Airforce की फॉर्म अप्लाई करना है, सभी कैडेट्स को फॉर्म अप्लाई करना है। मिलते हैं आपके अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।